दोस्तों छोले भटूरे, ब्रेड और समोसे, कचौड़ी जैसे स्वादिष्ट स्ट्रीट फूड तो आपने जरूर खाया होगा और साथ में ये भी सुना होगा कि इन सब चीज़ों को ज़्यादा नहीं खाना चाहिए क्योंकि ये सभी चीज़ें मैदे से बनती हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर मैदे से बनने वाली चीज़ों को खाने से क्यों मना किया जाता है? इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको ये जानना होगा कि मैदा क्या है और मैदा कैसे बनता है। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि मैदा उसी गेहूं से बनता है जिसकी बनी रोटियां हम सब खाते हैं और जिसे हमारे सेहत के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। लेकिन गेहूं से मैदा बनाने का प्रोसेस ही इन दोनों में अंतर करती है। गेहूं से मैदा बनाने के लिए maida mill होती है और मैदा बनाने के लिए सबसे पहले मिल में गेहूं को धोया जाता है जिससे गेहूं में मौजूद गंदगी साफ हो जाए। उसके बाद गेहूं को अच्छी तरह से सुखाया जाता है और जब गेहूं सूख जाता है तो उसे मैदे बनाने वाली मशीन में डाल दिया जाता है और ये मशीन गेहूं की ऊपरी परत यानी छिलके को हटा देती है। गेहूं में मौजूद प्रोटीन और पोषक तत्व तो इसी ऊपरी परत के साथ अलग हो जाते हैं। ऊपरी परत हट जाने के बाद गेहूं के बीच का सफेद हिस्सा बचता है और ऊपरी परत हटने की प्रक्रिया में गेहूं मोटे टुकड़ों में टूट जाती है और इन टुकड़ों में से भूसी को निकाल लिया जाता है और यही बचा हुआ कंद सूजी कहलाता है जिसे कुछ लोग रवा भी बोलते हैं। और गेहूं से मैदा बनने की प्रक्रिया में पहले सूजी प्राप्त होता है। इसके बाद आखिरी चरण में गेहूं के इन कणों को अच्छे तरह से पीसा जाता है जिससे कि सफेद पाउडर बनती है और यही सफेद पाउडर मैदा होती है जिससे हम कई प्रकार के व्यंजन बनाते हैं। मैदा बनने की इस प्रक्रिया से आपने अंदाजा लगा ही लिया होगा कि भले ही मैदा गेहूं से बनाया जाता है लेकिन इसमें गेहूं के सभी पोषक तत्व तो नष्ट हो चुके होते हैं और इसमें से फाइबर भी निकल जाता है। इसी कारण इसे खाने पर यह अच्छी तरह से पच नहीं पाता है और आंतों में जाकर चिपक जाता है। और अगर आप मैदे से बनी हुई चीजों का सेवन ज्यादा मात्रा में करते हैं तो पेट से जुड़ी हुई कई सारी बीमारियां हो सकती हैं। इसीलिए मैदे से बनी हुई चीजों का बहुत ज्यादा सेवन करने से हमें बचना चाहिए। तो आशा करता हूं कि आपको समझ आ गया होगा कि फैक्ट्री में मैदा कैसे बनता है। और ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं भारत में खाई जाने वाली सभी चीजें फैक्ट्री में कैसे बनती हैं इसके बारे में आपको अवेयर कराता रहूंगा।